हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका आज के एपिसोड में। तो चलिए शुरुआत करते हैं पहले प्रश्न के साथ। एंटी सबमरीन शिप अभय के बारे में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पहला, यह सतह के नीचे स्थित लक्ष्यों का पता लगाने के लिए सोनार प्रणाली से सुसज्जित है। दूसरा, इसे अल्प तीव्रता समुद्री संचालन और माइन लेइंग ऑपरेशन में तैनात किया जा सकता है। तीसरा, यह अर्नाला क्लास का हिस्सा है जो सेवा में कोरा क्लास के युद्धपोतों का स्थान लेगा। उपर्युक्त कथनों में से कौन से कथन सही हैं? विकल्प ए केवल एक और दो, विकल्प बी केवल दो और तीन, विकल्प सी केवल एक और तीन या विकल्प डी एक, दो और तीन। तो इसका सही जवाब है विकल्प ए एक और दो। Anti submarine ship Abhay Arnala class का हिस्सा है जिसका उद्देश्य अभय क्लास को प्रतिस्थापित करना है, न कि कोरा क्लास को। अतः कथन तीन सही नहीं है। ताइपे आर्थिक और सांस्कृतिक केंद्र यानी टीईसीसी के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पहला, ताइवान सरकार ने मुंबई में ताइपे आर्थिक और सांस्कृतिक केंद्र की स्थापना की। दूसरा, ताइवान भारत में ऐसा केंद्र खोलने वाला पहला और एकमात्र देश है। उपर्युक्त कथनों में से कौन सा या से सही है या है? विकल्प ए केवल एक, विकल्प बी केवल दो, विकल्प सी एक और दो दोनों या विकल्प डी ना तो एक ना ही दो। तो इस प्रश्न का सही जवाब है विकल्प ए केवल एक। अमेरिका, ऑस्ट्रेलिया और रूस जैसे अन्य देश भी वीज़ा सेवाओं एवं सांस्कृतिक आर्थिक आदान प्रदान का समर्थन करने के लिए ऐसे केंद्रों का समर्थन करते हैं, अतः कथन दो सही नहीं है। निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पहला, भ्रूण स्टेम कोशिकाएं शरीर में किसी भी प्रकार की कोशिका में विकसित हो सकती हैं। दूसरा, प्रेरित प्लूरिपोटेंट स्टेम कोशिकाएं वयस्क दैहिक कोशिकाओं से प्राप्त स्टेम कोशिका का एक प्रकार है। उपर्युक्त कथनों में से कितने सत्य है या हैं? विकल्प ए केवल एक, विकल्प बी केवल दो, विकल्प सी एक और दो दोनों या विकल्प डी ना तो एक ना ही दो। तो इस प्रश्न का सही जवाब है विकल्प सी एक और दो दोनों। निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पहला, म्यूल अकाउंट एक बैंक खाता है जिसका उपयोग अवैध गतिविधियों को सुविधाजनक बनाने के लिए किया जाता है। दूसरा, मनी म्यूल वह व्यक्ति होता है जो किसी अन्य व्यक्ति की ओर से अवैध रूप से अर्जित धन को स्थानांतरित करता है। तीसरा, बहुराष्ट्रीय साइबर अपराधी शेल कंपनियों और व्यक्तियों के खातों का उपयोग म्यूल अकाउंट के रूप में करते हैं तथा बैंकों द्वारा दी जाने वाली थोक भुगतान सुविधा का लाभ उठाते हैं। उपर्युक्त कथनों में से कितने कथन सही है या हैं? विकल्प ए केवल एक, विकल्प बी केवल दो, विकल्प सी सभी तीनों या विकल्प डी कोई भी नहीं। तो इसका सही जवाब है विकल्प सी सभी तीनों। भारतीय अंतरिक्ष स्टेशन बीएएस के बारे में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पहला, बीएएस S Bharat का प्रस्तावित स्वदेशी अंतरिक्ष स्टेशन है जो चंद्रमा की परिक्रमा करेगा। दूसरा बी ए एस का उपयोग सूक्ष्म गुरुत्व प्रयोगों और चंद्रमा अवलोकन के लिए किया जाएगा। उपर्युक्त कथनों में से कौन सा या से सही है या है? विकल्प ए केवल एक, विकल्प बी केवल दो, विकल्प सी एक और दो दोनों, या विकल्प डी ना तो एक ना ही दो। तो इसका सही जवाब है विकल्प डी ना तो एक ना ही दो। भारतीय अंतरिक्ष स्टेशन यानी बी ए एस वैज्ञानिक अनुसंधान के लिए भारत का प्रस्तावित स्वदेशी अंतरिक्ष स्टेशन है। बी ए एस लगभग 400 से 450 किलोमीटर की ऊंचाई पर पृथ्वी की परिक्रमा करेगा, अतः कथन एक सही नहीं है। बी ए एस का उपयोग वैज्ञानिक अनुसंधान के लिए किया जाएगा, जिसमें माइक्रोग्रेविटी का प्रयोग, पृथ्वी अवलोकन और नवाचार को बढ़ावा देना शामिल है, अतः कथन एक सही नहीं है। आयुर्वेद से संबंधित निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पहला, इसे 24 देशों में पारंपरिक चिकित्सा प्रणाली के रूप में कानूनी मान्यता प्राप्त है। दूसरा, विश्व स्वास्थ्य संगठन ने आयुर्वेद को I C D eleven T M module two में शामिल किया है। तीसरा, भारत सरकार प्रत्येक वर्ष 2 नवंबर को आयुर्वेद दिवस मनाती है। उपर्युक्त कथनों में से कितने सही हैं? विकल्प ए केवल एक, विकल्प बी केवल दो, विकल्प सी सभी तीनों, या विकल्प डी कोई भी नहीं। तो इसका सही जवाब है विकल्प बी केवल दो। वर्ष 2016 से आयुर्वेदिक सिद्धांतों, औषधीय जड़ी बूटियों और जीवन शैली प्रथाओं के विषय में जागरूकता बढ़ाने के लिए प्रत्येक वर्ष धन्वंतरी जयंती को आयुर्वेद दिवस मनाती आ रही है, अतः कथन तीन सही नहीं है। कभी-कभी समाचारों में दिखने वाला तीस गुणे तीस लक्ष्य निम्नलिखित में से किससे संबंधित है? विकल्प ए वर्ष 2030 तक कार्बन उत्सर्जन में 30% की कमी लाना। विकल्प बी वर्ष 2030 तक सड़कों पर इलेक्ट्रिक वाहनों की संख्या में 30% की वृद्धि करना। विकल्प सी वर्ष 2030 तक पृथ्वी की 30% भूमि और महासागरों का संरक्षण करना। या विकल्प डी वर्ष 2030 तक वैश्विक ऊर्जा मिश्रण में 30% नवीकरणीय ऊर्जा प्राप्त करना। तो इसका सही जवाब है विकल्प सी वर्ष 2030 तक पृथ्वी की 30% भूमि और महासागरों का संरक्षण करना। विवर्तन सीमा जो कभी-कभी समाचारों में रहती है को सबसे अच्छी तरह से किसके द्वारा परिभाषित किया जाता है? विकल्प ए सूक्ष्मदर्शी के प्रभावी ढंग से कार्य करने के लिए आवश्यक न्यूनतम प्रकाश तीव्रता। विकल्प बी भौतिक सीमा जो किसी प्रकाशीय उपकरण की दो निकटवर्ती वस्तुओं के बीच अंतर करने की क्षमता को सीमित करती है। विकल्प सी वह बिंदु जहां विद्युत चुंबकीय तरंगें प्रकाशीय उपकरणों में तरंगों की तरह व्यवहार करना बंद कर देती हैं। या विकल्प डी डिजिटल इमेजिंग प्रणालियों में संभव आवर्धन की ऊपरी सीमा। तो इसका सही जवाब है विकल्प बी भौतिक सीमा जो किसी प्रकाशीय उपकरण की दो निकटवर्ती वस्तुओं के बीच अंतर करने की क्षमता को सीमित करती है। एशियाई विकास बैंक यानी एडीबी से संबंधित निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पहला, इसकी स्थापना वर्ष 1966 में हुई थी और इसका मुख्यालय सिंगापुर में है। दूसरा, भारत एडीबी का संस्थापक सदस्य है तथा वर्ष 2010 से इसका चौथा सबसे बड़ा शेयरधारक और शीर्ष उधारकर्ता है।
तीसरा, इसमें जलवायु परिवर्तन कार्य योजना है जो कम कार्बन और जलवायु लचीले भविष्य की ओर उचित परिवर्तन को बढ़ावा देती है। उपर्युक्त कथनों में से कितने सही हैं? विकल्प ए केवल एक, विकल्प बी केवल दो, विकल्प सी सभी तीन या विकल्प डी कोई भी नहीं। तो इसका सही जवाब है विकल्प बी केवल दो। एडीबी एक क्षेत्रीय विकास बैंक है जिसकी स्थापना वर्ष 1966 में बुनियादी अवसंरचना, शिक्षा, स्वास्थ्य देखभाल और जलवायु परिवर्तन से संबंधित परियोजनाओं के लिए ऋण, तकनीकी सहायता एवं अनुदान प्रदान करके एशिया में आर्थिक विकास को बढ़ावा देने और गरीबी को कम करने के लिए की गई थी। इसका मुख्यालय मनीला, फिलीपींस में है, अतः कथन एक सही नहीं है। भारत की कार्यस्थल संस्कृति के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पहला, भारत सबसे अधिक काम करने वाले देशों में से एक है जहां कर्मचारी औसतन छियालीस दशमलव सात घंटे प्रति सप्ताह काम करते हैं। दूसरा, आचार संहिता और कार्य जीवन संतुलन नीतियों जैसी कारपोरेट पहलों में अक्सर संतुलन होता है। उपर्युक्त कथनों में से कौन सा या कौन से सही है या है? विकल्प ए केवल एक, विकल्प बी केवल दो, विकल्प सी एक और दो दोनों या विकल्प डी ना तो एक ना ही दो। तो इसका सही जवाब है विकल्प ए केवल एक। आचार संहिता और कार्य जीवन संतुलन नीतियों जैसी कारपोरेट पहलों में अक्सर संतुलन का अभाव होता है, जिससे कार्यस्थल पर विषाक्तता के मूल कारणों का प्रभावी ढंग से समाधान नहीं हो पाता, अतः कथन दो सही नहीं है। न्यूनतम आहार विविधता के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पहला, यह 6 से 23 माह की आयु के बच्चों के लिए विश्व स्वास्थ्य संगठन द्वारा निर्धारित अनुशंसित मानक को संदर्भित करता है। दूसरा, एमडीडी शिशु एवं युवा बाल आहार प्रथाओं का हिस्सा है, जिसका मूल्यांकन विश्व स्वास्थ्य संगठन और यूनिसेफ द्वारा विकसित संकेतकों के एक समूह द्वारा किया जाता है। उपर्युक्त कथनों में से कौन सा या से सही है या है? विकल्प ए केवल एक, विकल्प बी केवल दो, विकल्प सी एक और दो दोनों या विकल्प डी ना तो एक ना ही दो। तो इसका सही जवाब है विकल्प सी एक और दो दोनों। भगोड़ा आर्थिक अपराधी अधिनियम 2018 के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पहला, भगोड़ा आर्थिक अपराधी वह व्यक्ति है जिसके विरुद्ध अधिनियम में सूचीबद्ध अपराध करने के लिए गिरफ्तारी वारंट जारी किया गया है। दूसरा, विदेशी मुद्रा प्रबंधन अधिनियम 1999 के तहत नामित एक विशेष अदालत किसी व्यक्ति को भगोड़ा आर्थिक अपराधी घोषित कर सकती है। उपर्युक्त कथनों में से कौन सा या से सही है या है? विकल्प ए केवल एक, विकल्प बी केवल दो, विकल्प सी एक और दो दोनों या विकल्प डी ना तो एक ना ही दो। तो इसका सही जवाब है विकल्प ए केवल एक। धन शोधन निवारण अधिनियम 2002 के तहत आवेदन पर सुनवाई के बाद एक विशेष अदालत किसी व्यक्ति को भगोड़ा आर्थिक अपराधी घोषित कर सकती है, अतः कथन दो सही नहीं है। हाल ही में समाचारों में रहा बालफोर घोषणा पत्र निम्नलिखित में से किससे संबंधित है? विकल्प ए, अरब प्रायद्वीप में एक स्वतंत्र अरब राज्य की स्थापना। विकल्प बी, प्रथम विश्व युद्ध के बाद भारत के लिए स्वशासन का ब्रिटिश वादा। विकल्प सी, फिलिस्तीन में एक यहूदी लोगों के लिए होमलैंड ब्रिटिश सरकार का समर्थन। या विकल्प डी, मध्य पूर्व में ऑटोमन क्षेत्रों को विभाजित करने के लिए ब्रिटेन और फ्रांस के बीच एक गुप्त समझौता। तो इसका सही जवाब है विकल्प सी, फिलिस्तीन में एक यहूदी लोगों के लिए होमलैंड ब्रिटिश सरकार का समर्थन।
निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पहला, केंद्रीय भूजल बोर्ड जल शक्ति मंत्रालय के तहत एक वैज्ञानिक विभाग है। दूसरा, केंद्रीय भूजल प्राधिकरण का गठन जल प्रदूषण निवारण एवं नियंत्रण अधिनियम 1974 के अंतर्गत किया गया है। उपर्युक्त कथनों में से कौन सा या कौन से सही है या है? विकल्प ए केवल एक, विकल्प बी केवल दो, विकल्प सी एक और दो दोनों, या विकल्प डी ना तो एक ना ही दो। तो इसका सही जवाब है विकल्प ए केवल एक। देश में भूजल संसाधनों के विकास और प्रबंधन को विनियमित तथा नियंत्रित करने के लिए पर्यावरण संरक्षण अधिनियम 1986 की धारा तीन तीन के तहत केंद्रीय भूजल प्राधिकरण का गठन किया गया है। अतः कथन दो सही नहीं है। निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पहला, सूर्य अलग अलग घूर्णन करता है, इसके ध्रुवों को एक चक्कर पूरा करने में 25 दिन लगते हैं, जबकि इसकी भूमध्य रेखा हर 35 दिन में घूमती है। दूसरा, क्रोमोस्फीयर एक पतली प्लाज्मा परत है जो सूर्य की दृश्य सतह और उसके बाहरी वायुमंडल के बीच स्थित है। उपर्युक्त कथनों में से कौन सा या कौन से सही है या है? विकल्प ए केवल एक, विकल्प बी केवल दो, विकल्प सी एक और दो दोनों, या विकल्प डी ना तो एक ना ही दो। सूर्य अलग अलग घूर्णन करता है, इसकी भूमध्य रेखा हर 25 दिन में घूमती है, जबकि इसके ध्रुवों को एक चक्कर पूरा करने में लगभग 35 दिन लगते हैं। अतः कथन एक सही नहीं है। हाल ही में समाचारों में रहा क्रिप्टोबायोसिस निम्नलिखित में से किससे संबंधित है? विकल्प ए, एक प्रक्रिया जिसमें जीव पोषक तत्वों की अनुपस्थिति में ऊर्जा उत्पन्न करने के लिए प्रकाश का उपयोग करते हैं। बी, जीवित संशोधित जीवों के सुरक्षित लेन देन के लिए एक नए प्रकार की ब्लॉकचेन प्रौद्योगिकी। या सी, आनुवंशिक संशोधन के माध्यम से कीटों के प्रति प्रतिरोध बढ़ाने के लिए पौधों द्वारा उपयोग की जाने वाली एक विधि। या डी, एक चयापचय अवस्था जो चरम स्थितियों में जीवित रह सकता है। तो इसका सही जवाब है विकल्प डी, एक चयापचय अवस्था जो चरम स्थितियों में जीवित रह सकता है। भारतीय ओलंपिक संघ यानी आईओए के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? विकल्प ए, आईओए सोसाइटी पंजीकरण अधिनियम 1860 के तहत एक गैर लाभकारी संगठन के रूप में पंजीकृत है। बी, आईओए मुख्य रूप से केवल ओलंपिक खेलों में भारत की भागीदारी को नियंत्रित करता है, जबकि अन्य बहुखेल आयोजनों को अलग संगठन संभालते हैं। सी, आईओए एक सहायक संस्था के रूप में सीधे अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक समिति के अधीन कार्य करता है। डी, उपरोक्त में से कोई नहीं। तो इसका सही जवाब है विकल्प ए, आईओए सोसाइटी पंजीकरण अधिनियम 1860 के तहत एक गैर लाभकारी संगठन के रूप में पंजीकृत है। राष्ट्रीय बायोफार्मा मिशन एनबीएम के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पहला, यह उद्योग और शिक्षा जगत के बीच एक सहयोगात्मक प्रयास है जिसका प्रबंधन जैव प्रौद्योगिकी उद्योग अनुसंधान सहायता परिषद द्वारा किया जाता है। दूसरा, यह बायोफार्मास्यूटिकल विकास को बढ़ावा देने के लिए विश्व बैंक द्वारा समर्थित 250 मिलियन अमेरिकी डॉलर का मिशन है, जो लगभग 150 संगठनों और 300 एमएसएमई को समर्थन प्रदान करता है। उपर्युक्त कथनों में से कौन सा या से कथन सही है या है? विकल्प ए केवल एक, विकल्प बी केवल दो, विकल्प सी एक और दो दोनों, या विकल्प डी ना तो एक ना ही दो। तो इस प्रश्न का सही जवाब है विकल्प सी एक और दो दोनों।
Dear Viewers, अपने एग्जाम की तैयारी को और बेहतर करने के लिए हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना न भूलें।